जहां दिन पे दिन गर्मी बढ़ती ही जा रही है, लू के कारण लोगों का बुरा हाल हो रखा है। तपिश के चलते लोगों का घर से बाहर निकलना मुश्किल हो रहा है। सूरज की तपिश से झुलस रहे लोगों के लिए अब एक और बड़ी मुसीबत आ गई है। प्रदेश में बीते तीन दिनों से हुई बारिश और तेज हवाओं के चलते तापमान में गिरावट दर्ज की गई थी, लेकिन प्रदेश में कल से नौ तपे की शुरुआत हो चुकी है, जिसके चलते पारा अब और चढ़ेगा। ऐसे में अब कुछ दिनों से मौसम में राहत महसूस करने वाले फिर से गर्मी और उमस से परेशान होंगे। 25 मई यानी कि कल ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि थी। इस तिथि से ही nautapa की शुरुआत होती है। ज्येष्ठ माह में रोहिणी नक्षत्र 25 मई से शुरू हो चुका nautapa 2 जून तक रहेगा। इस दौरान सूरज की गर्मी अपने चरम पर रहेगी। nautapa के दौरान सूर्यदेव रोहिणी नक्षत्र में प्रवेश करते हैं, जिस कारण nautapa के 9 दिनों में सूरज की गर्मी चरम पर होती है। इस दौरान गर्मी को झेलना बहुत मुश्किल हो जाता है। nautapa में धूल भरी आंधी और बारिश की पूरी संभावना रहती है। ऐसे में शादी विवाह जैसे मंगल कार्य ना करने की सलाह दी जाती है। nautapa में लोगों को लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग को भी अवॉइड करने के लिए कहा जाता है। साथ ही डेली लाइफ में भी नौतपे की वजह से डिस्टर्बेंस क्रिएट होने लगी है। अब बात करते हैं कि ज्योतिष शास्त्र में nautapa का आखिर क्या महत्व होता है। दरअसल ज्योतिष शास्त्र के आधार पर कई भविष्यवाणियां की जाती है। nautapa के दौरान गुरु और शुक्र एक ही राशि में रहने वाले हैं। ग्रहों की इस युति पर बुध की दृष्टि भी पड़ेगी। अब ऐसे में सवाल ये है कि हमें nautapa के दौरान ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि इसकी तपिश से हम परेशान ना हों। इस समय में आपको जितना हो सके हल्का भोजन का सेवन करना चाहिए, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना चाहिए और पक्षियों के लिए किसी मिट्टी के बर्तन में पानी भर कर रख देना चाहिए। राहगीरों को भी पानी पिलाना चाहिए। इसे पुण्य का काम कहते हैं। 25 से शुरू हुआ नौतपे का संयोग किसानों के लिए तो इस बार खुशखबरी लेकर आया है। एस्ट्रोलॉजर्स का मानना है कि nautapa में मौसम में बहुत बड़ा चेंज आएगा। एग्रीकल्चरल स्पेशलिस्ट के हिसाब से खरीफ की बुआई से पहले मई जून के महीने में ज़्यादा गर्मी होने की वजह से फसलों की अच्छी पैदावार होती है। आंधी के साथ मैदानी इलाकों से आने वाली उपजाऊ मिट्टी से फसलों को कई तरह के उपजाऊ कण मिलते हैं। ऐसे मौसम में बाजरा फसल और दलहन फसलों की अच्छी पैदावार होने की संभावना मानी जाती है। खैर, देखते हैं कि इस बार का nautapa अपने क्या नए तेवर दिखाता है। Bureau report, the fact India.